Good morning all of you. आज हम लोग मार्फोलॉजी ऑफ एनिमल में कॉकरोच के मार्फोलॉजी को पढ़ेंगे, क्योंकि हम लोग के जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, उनमें ज़्यादातर कॉकरोच, अर्थवर्म, फ्रॉग, इन तीनों से ही क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग पहले कॉकरोच के मार्फोलॉजी को पढ़ेंगे, उसके मार्फोलॉजी एंड एनाटॉमी दोनों को। तो पहले हम लोग मार्फोलॉजी ऑफ कॉकरोच, कॉकरोच की बाहरी संरचना, उसके बारे में जानते हैं। तो कॉकरोच का जो लेंथ है, जो हमारा जो कॉमन कॉकरोच है, उनका जो लेंथ होता है वो 1.4 इंच से 3 इंचेस तक होता है। और इन सेंटीमीटर में अगर हम लोग देखते हैं तो that is 0.6 to 7.6 centimetre तक जाता है, उनकी लंबाई होती है, है ना। एक साधारण कॉकरोच जो है, एक कॉमन कॉकरोच जो है, उसका लेंथ होता है 1.4 टू 3 इन इंचेस और 0.6 टू 7.6 इन सेंटीमीटर। ठीक है, तो इस चीज़ को मार्क कर लेना है कि इनकी लेंथ कितनी होती है। फिर आते हैं जो मोस्ट कॉमन कॉकरोच हो है, जो हम लोग घरों में देखते हैं, हाँ, ज़्यादातर घरों में पाए जाते हैं जो कॉकरोच, उसकी स्पीसीज़ का नाम है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना। पेरीप्लानेटा अमेरिकाना नाम का की स्पीसीज़ का ही कॉकरोच जो है वो हम घरों में ज़्यादातर देखने को मिलता है इंडिया में। तो मैक्सिमम मतलब it is the largest variety, और ये इंडिया में ये कॉकरोच घरों में जो हम लोगों को मिलते हैं, जो तिलचट्टा दिखता है, जो कॉकरोच दिखता है, वो है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की स्पीसीज़ का। ठीक है, और इनका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ये नॉक्टर्नल होते हैं, ठीक है, ओमनीवोरस होते हैं और सेगमेंटेड बॉडी होती है। नॉक्टर्नल मतलब कि ये रातों को जागते हैं और दिन में सोते हैं, है ना। मतलब कि वो कॉकरोच, नॉक्टर्नल कैरेक्टर मतलब the character in which the cockroach asleep at during the day period and awake और एक्टिव ड्यूरिंग द नाइट. ठीक है, रातों में एक्टिव हो जाते हैं। हम जब देखते हैं रात में जब हमारा लाइट ऑफ होता है, मतलब अंधेरे में ये एक्टिव होते हैं, है ना। जब लाइट ऑफ होता है तो कॉकरोच हमें बहुत सारे दिखाई देते हैं, तो इसलिए क्योंकि उनका नेचर ही होता है नॉक्टर्नल, वो रात में एक्टिव होते हैं और दिन में सोते हैं। ओमनीवोर्स मतलब वो फ्लेश और वेजिटेबल कोई भी टुकड़ा होता है वो सब चीज़ को खाते हैं, है ना, तो इसलिए वो ओमनीवोर्स होते हैं। और उनकी बॉडी जो होती है वो सेगमेंटेड होती है, सेगमेंट में बटी हुई होती है। जैसा कि मैं एक रफ फिगर बनाई हूँ कॉकरोच के, जिसमें हम देख रहे हैं कि ये बॉडी जो है उनकी सेगमेंट्स में बटी हुई है। तो इनका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हुआ कि कॉकरोच जो है वो नॉक्टर्नल होते हैं, ओमनीवोर्स होते हैं और उनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है।
पार्ट्स में बटी हुई होती है। क्लियर। फिर आते हैं इनकी जो पूरी बॉडी होती है वो एक हार्ड एक्सोस्केलेटन से, एक एक्सोस्केलेटन की लेयर से कवरिंग, काइटिनस लेयर से कवर्ड होती है। तो उनकी जो बॉडी होती है वो काइटिनस एक्सोस्केलेटन से कवर्ड होती है। Entire body covered by hard chitinous exoskeleton. और जो ये काइटिनस एक्सोस्केलेटन्स होते हैं ये इनके अंदर भी एक प्लेट से कवर्ड होता है। एक्सोस्केलेटन्स के नीचे एक प्लेट आती है, उस प्लेट को हम लोग बोलते हैं स्क्लेराइटिस, है ना। तो each segment exoskeletons has hardened plate, उसको बोलते हैं स्क्लेराइटिस। तो इसको नोट कर लेना है कि जो एक्सोस्केलेटन में एक हार्डेस्ट प्लेट पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं, दैट इज कॉल्ड स्क्लेराइटिस, उसको हम लोग बोलते हैं स्क्लेराइटिस। फिर है, और जो हर प्लेट है उसके बॉडी के हर सेगमेंट पर जो एक्सोस्केलेटन्स की कवरिंग होती है उसमें प्लेट्स हैं, वो जो प्लेट्स हैं वो दोनों तरफ प्लेट्स आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे। तो वो जो दोनों प्लेट्स हैं वो एक मेम्ब्रेन के थ्रू जुड़े होते हैं, उस मेम्ब्रेन को हम लोग बोलते हैं arthrodial membrane. That membrane is called arthrodial membrane. तो membrane that join the plates और the plates that are joined with a membrane, that's membrane is called the arthrodial membrane. ये भी नोट कर लेना है कि जो कॉकरोच के बॉडी में जो हार्डेस्ट प्लेट होते हैं, एक्सोस्केलेटन के नीचे जो प्लेट होते हैं, वो जो मेम्ब्रेन से अटैच्ड होते हैं उस मेम्ब्रेन का क्या नाम है, तो वो है आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन। फिर आते हैं body divided into three region, that is head, thorax and abdomen. एक कॉकरोच की बॉडी जो है वो तीन पार्ट में बटी होती है, हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन, है ना। थ्री पार्ट्स में उसकी बॉडी डिवाइडेड होती है। हेड क्या है, हेड जो है वो ट्रायंगुलर इन शेप, हेड का जो शेप है वो ट्रायंगुलर शेप का होता है, ठीक है। और position of head is hypognathous, उसकी जो हेड की पोजीशन होती है बॉडी एक्सिस से लेकर, उसका हेड जो होता है वो बॉडी एक्सिस के अकॉर्डिंग 90 डिग्री का एंगल बनाता है। तो जस्ट इसके कारण ये इसका जो हेड जो होता है उसका पोजीशन कहलाता है हाइपोगैंथस होता है। इसको भी नोट कर लेने का है कि जो पोजीशन ऑफ हेड है वो कैसा है। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि उसका कॉकरोच के हेड का जो पोजीशन है वो कैसा है, तो वो है हमारा हाइपोगैंथस। और हाइपोगैंथस है दैट मीन्स कि what is the meaning of hypognathous. The position of head of the cockroach is in hypognathous position. What is the meaning of hypognathous? तो हाइपोगैंथस की मीनिंग होती है कि उसकी जो बॉडी होती है वो बॉडी एक्सिस से right angle to the body axis रहती है, बॉडी से वो राइट एंगल रहता है, 90 डिग्री एंगल बनाता है, जिसके कारण उसको बोलते हैं हाइपोगैंथस। क्लियर।
Pair of thread like antenna present on head, head पर ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर निकला होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एंटीना। इसका काम है ये सेंसरी रिसेप्टर का वर्क करता है, है ना। दैट मीन्स कि ब्रेन तक मैसेजेस को पहुंचाता है। अगर उसे कहीं पे लगता है कि कोई एनिमी है, कहीं कोई प्रे है, वो सराउंडिंग इसके लिए फेवरेबल नहीं है, तो उन सब का मैसेज वो ब्रेन तक उसको कॉकरोच की बॉडी में पहुंचाने का काम करता है एंटीना। तो it is act like a sensory receptor, ठीक है, it is a sensory receptor in cockroach. तो ये भी ध्यान में रख लेना है, मे बी के क्वेश्चन बन जाए, मे बी क्वेश्चन आ जाए कि कॉकरोच का कौन सा बॉडी पार्ट है जो सेंसरी रिसेप्टर की तरह एक्ट करता है, है ना, तो that is antenna. Pair of simple eyes and compound eyes on head, उसके हेड पर टू टाइप्स ऑफ आइज होते हैं, pair of simple eyes and compound eyes. ये एक जो हल्का सा डॉट सा है that is the compound eyes, और ये जो है पूरे ब्लैक रीजन है that is the simple eyes. तो कॉकरोच में टू टाइप्स ऑफ आइज होते हैं, simple eyes and compound eyes, और विजन का काम करता है कंपाउंड आइज, है ना। विजन बनाना, इमेजेस बनाने का काम होता है कहाँ पर, कंपाउंड आइज में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है कि कॉकरोच के आइज़ का कौन सा पार्ट है जो विजन बनाने में काम करता है, इमेजेस फॉर्मेशन में काम करता है, उसके विजन में हेल्प करता है, देखने में उसको मदद करता है, that is the compound eyes, ठीक है। कंपाउंड आइज में ही इमेजेस फॉर्म होते हैं, विजन बनता है। फिर है compound eyes responsible for vision. फिर है mouth consist five parts. Mouth जो है उस वो भी पांच भाग में बटे हुए होते हैं। माउथ के पांच पार्ट हैं, क्या है, लैब्रम जो कहलाता है हमारा upper lip, labium lower lip, hypopharynx जिसको टंग बोलते हैं, मैक्सिला, मैक्सिलरी पल्प प्रेजेंट होता है, और mandible that is the lower jaw. तो लेब्रम जो है वो अपर लिप है, पा-, इसमें पांच पार्ट होते हैं, ध्यान में रखना है। लेब्रम, हाँ, लेब्रम दैट मीन्स कि ऊपर वाला लिप्स, कॉकरोच के जो माउथ का ऊपर वाला पार्ट होता है अपर लिप जिसको बोलते हैं, तो लेब्रम को हम लोग अपर लिप बोलते हैं। फिर लेबियम जो है that is called the lower lip. Hypopharynx जो है वो कहलाता है उसका tongue, act like a tongue. Maxilla जो है उसमें मैक्सिलरी पल्प प्रेजेंट होते हैं जो food digestion like a salivary है ना, हमारे में जो सलाइवरी ग्लैंड है सलाइवा क्रिएट करता है, तो वो भी इसी तरह का एक्ट करता है। और जो मैंडिबल है वो उसका लोअर जॉ है। हाँ? तो इनको ये सारे पार्ट को, माउथ के जो सारे पार्ट हैं, इसको हमें ध्यान में रखना है कि आ सकता है एग्जाम में कि उसके लपर, अपर लिप को क्या बोलते हैं या लैब्रम जो है वो क्या कहलाता है, है ना। लैब्रम को, लैब्रम क्या है, तो labrum is a upper lip, या उसके अपर लिप को लैब्रम बोलते हैं। लोअर लिप लेबियम, टंग है वो हाइपोफेरिंग्स, जो उसमें से सलाइवरी ग्लैंड लाइक मतलब सलाइवा सिक्रीट करता है, डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करता है जो फूड को लिक्विडिफाइंग करके अंदर जाने में हेल्प करता है, तो that is the maxilla. और मैंडिबल जो है that is the lower jaw. Clear? तो इसके ये पांचों पार्ट को ध्यान में रखना है, it's all are the important. फिर आते हैं हम लोग उसके, उसमें chitinous teeth present in the mandible for biting and chewing. उसका जो मैंडिबल डिजाइन है that means कि जो लोअर जॉ है उसके लोअर जॉ में ही टीथ प्रेजेंट होता है, जिससे कि वो खाने को काटने और च्यूई करने का काम करता है। तो chitinous teeth present in mandible for biting and chewing. तो ये इसको चीज़ को यहाँ पर ये ध्यान में भी रख लेना है कि मैंडिबल टीथ जो है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, कॉकरोच में टीथ किस पोर्शन में प्रेजेंट होता है, माउथ के किस रीजन में टीथ प्रेजेंट होता है, तो that is in a mandible portion, है ना, that help in the biting and chewing. फिर आता है हमारा नेक्स्ट है thorax. Head is connected with thorax by neck. Head और थोरेक्स एक दूसरे से एक नेक के थ्रू, जो यहाँ पर विजिबल नहीं है क्योंकि ऊपर में कवरिंग है, इसके नीचे में एक पतली सी एक लाइन जाती है जो नेक है, जिसके थ्रू हेड थोरेक्स से अटैच्ड होता है। फिर है thorax consist three parts. Thorax के भी तीन पार्ट हैं। पहला है prothorax covered by the pronotum, wing are absent. ये जो है प्रोटेनम that is, ये जो हमारा इसका सबसे ऊपर का थोरेक्स है that is the prothorax इसको बोलते हैं। हाँ, जो प्रोटेनम से कवर्ड होता है, एक ये भी काइटिनस लेयर होती है जिससे वो कवर्ड होता है प्रोथोरेक्स, ठीक है। और यहाँ पर विंग एब्सेंट होता है। ऐसे फिगर में देख रहे हैं कि यहाँ पर प्रोथोरेक्स वाले पार्ट में हमारा इस कॉकरोच के कोई विंग प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। फिर है मीजोथोरेक्स। मीजोथोरेक्स जो है वो जस्ट प्रोथोरेक्स के बाद का है, that is the mesothorax. Mesothorax से विंग निकल रहा है, है ना। ये हमारा ये है ये मीजोथोरेक्स है, मीजोथोरेक्स पार्ट है प्रोथोरेक्स के जस्ट नीचे। मीजोथोरेक्स से एक विंग निकल कर जा रहा है जिसको बोलते हैं फोर विंग्स, है ना। विंग जो निकलता है, जो मीजोथोरेक्स से जो विंग निकलता है वो कहलाता है फोर विंग्स, और इसको हम लोग टेगमिना भी कहते हैं। Fore wings is also called the tegmina, ठीक है। तो इसको नोट कर लेना है, ये क्वेश्चन बनता है और ये क्वेश्चन आता है कॉकरोच के इस पार्ट से क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं थोरेक्स पार्ट से। थोरेक्स पार्ट से एक आता है कि प्रो कॉकरोच के थोरेक्स का कौन सा पार्ट है जिसमें विंग अटैच नहीं होता है, ठीक है, तो वो है प्रोथोरेक्स, ठीक है। कॉकरोच के कौन से पार्ट से four limbs, four wings, sorry four wings निकलते हैं, तो फोर विंग्स जो है वो मेसोथोरेक्स पार्ट से निकलते हैं और उस फोर विंग्स को हम लोग टेगमिना कहते हैं।
ठीक है, फिर आता है हमारा, और ये it is thick chitinous and dark in colour, protect hind wing. और इसका काम होता है, ये सबसे डार्क कलर का होता है कॉकरोच का, जो सो ऊपर वाला जो एकदम डार्क ब्राउन कलर हो कॉकरोच होता है, that is the fore wing, वही टिगमेना है। उसका काम होता है उसके नीचे हाइंड विंग पतली झिल्ली नुमा एक और पंख होती है जो उड़ने में उसको हेल्प करती है, उस विंग को कवर करके रखने का काम करता है। <clears throat> तो फोर विंग का काम है हाइंड विंग को प्रोटेक्ट करके रखना, क्योंकि वो थिन लेयर होती है, पतली, अ, अ, उसकी जो विंग्स होती है, जो हाइंड विंग्स होती है वो पतली होती है इन कैरेक्टर में, तो उसको प्रोटेक्ट करके रखने का काम करता है फोर विंग्स, दैट मीन्स का टेगमेना। तो it is a thick chitinous and dark in colour, protect hind wing. फिर आते हैं मेटाथोरेक्स, तीसरा पार्ट है मेटाथोरेक्स। इस मेटाथोरेक्स से, मेटाथोरेक्स से विंग निकल रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं हाइंड विंग, है ना। It is thin, transparent and used in flight. यही कॉकरोच को उड़ने में मदद करता है, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन बनता है कि कॉकरोच को उड़ने में कौन सी विंग मदद करती है, है ना, फोर विंग और हाइंड विंग। तो कॉकरोच को उड़ने में हाइंड विंग मदद करता है, that is present in a mesothorax. Hind wing help use in flight. फिर आते हैं हम लोग ईच थोरेक्स सेगमेंट, फिर each thorax segments bear a pair of walking leg. और थोरेक्स के हर से प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स, तीनों थोरेक्स के पार्ट से लेग निकलता है जो उसके चलने में हेल्प करता है कॉकरोच को, है ना। कॉकरोच में जो पेयर ऑफ लेग्स होते हैं तो वो ईच पेयर ऑफ लेग्स हर एक थोरेक्स से निकलता है। जो प्रोथोरेक्स से जो लेग निकलता है उसको बोलते हैं प्रोथोरेसिक लेग, जो मीजोथोरेक्स से निकलता है उसको बोलते हैं मीजोथोरेसिक लेग, और जो मेटाथोरेक्स से निकलता है उसको बोलते हैं मेटाथोरेसिक लेग, ठीक है। मतलब थोरेक्स के हर रीजन से तीनों पार्ट से पेयर ऑफ लेग निकलते हैं जिनका अपना नाम है। प्रोथोरेक्स से निकलने वाले को प्रोथोरेसिक लेग, मीजोथोरेक्स से निकलने वाले को मीजोथोरेसिक लेग और मेटाथोरेक्स से निकलने वाले को मेटाथोरेसिक लेग कहते हैं, ठीक है। फिर उसका थर्ड पार्ट है that is abdomen. This is the abdomen part. The both male and female consist ten segment. Abdomen part दस सेगमेंट्स में बटे होते हैं जो मेल एंड फीमेल दोनों में इक्वली होते हैं। दोनों मेल एंड फीमेल कॉकरोच में सेगमेंट ऑफ द जो एब्डोमेन पार्ट के जो सेगमेंट्स होते हैं वो टेन सेगमेंट्स के होते हैं। फिर one pair segments anal cerci present in both sex in ten segment. एक pair of one pair anal cerci जो है वो प्रेजेंट होता है कौन से सेगमेंट में, नंबर टेंथ में, टेंथ नंबर ऑफ सेगमेंट में, तो सबसे लास्ट सेगमेंट में मेल एंड फीमेल दोनों में प्रेजेंट होते हैं। हाँ? और anal style one pair present only in male cockroaches that help in the copulation. और एनल सेरसी तो दोनों में प्रेजेंट होते हैं, one pair of anal cerci present in both male and female, but anal style जो होता है वो सिर्फ मेल कॉकरोच में वन पेयर पाया जाता है। इस चीज़ को नोट कर लेना है कि एनल स्टाइल किस में प्रेजेंट होता है, तो anal style is present only in the male cockroach जो कॉपुलेशन में हेल्प करता है, ठीक है। फिर seventh, eighth and nine segment, तीनों सेगमेंट्स आपस में जब ज्वाइंट होते हैं, मर्ज होकर के एक सेगमेंट बनाता है। In female form a boat shape genital pouch in ventral side. Ventral side में, ठीक है, वेंट्रल साइड में सेवन, एट और नाइन सेगमेंट फीमेल के मर्ज होके एक, एक बोट शेप स्ट्रक्चर बनाते हैं जो फीमेल का जेनाइटल पाउच होता है, हाँ, वो कॉकरोच के वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और नाइन और टेन सेगमेंट्स मेल के मिलकर के जेनाइटल पाउच बनाते हैं जो डोर्सल साइड में प्रेजेंट होता है। वेंट्रल साइड में फीमेल जेनाइटल पाउच होता है और डोर्सल साइड में मेल जेनाइटल पाउच होता है, जिसको मेल जेनाइटल पाउच को टर्गा भी कहते हैं, ठीक है। तो ये नोट कर लेना है। और ये कि फीमेल जेनाइटल पाउच जो होता है वो किस साइड प्रेजेंट होता है, तो female genital pouch in cockroach में प्रेजेंट होते हैं इन द वेंट्रल साइड, ठीक है, ऊपर के साइड में। और डोर्सल साइड नीचे के साइड में जो है वो टिग्मा रहता है, सॉरी टर्गा रहता है, जो जो मेल जेनाइटल पाउच होते हैं, ठीक है। तो male genital pouch is present in dorsal side और female genital pouch is present on the ventral side. इस चीज़ को ध्यान रखना है। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि मेल जेनाइटल पाउच कहाँ प्रेजेंट होता है और फीमेल जेनाइटल पाउच का कॉकरोच के किस रीजन में प्रेजेंट होता है। तो that is in female genital pouch is in ventral side और male genital pouch is in a dorsal side, और मेल जेनाइटल पाउच को हम लोग टर्गा भी कहते हैं, ठीक है। तो ये पूरे कॉकरोच का मार्फोलॉजी है जिससे बहुत सारे क्वेश्चंस बन करके आते हैं। तो इनके हर पार्ट को ध्यान में रखना है, ठीक है, क्योंकि इनका हर पार्ट, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहले एक हल्का सा रिवीजन मार लेते हैं कि जो इंडिया का सबसे मोस्ट कॉमन जो कॉकरोच इंडिया में पाए जाते हैं that is the Periplaneta americana, ठीक है। ये इंडिया का सबसे, ये कॉकरोच का सबसे मोस्ट कॉमन स्पीसीज है जो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पाया जाता है और इंडिया में पाया जाता है, जो घरों में देखते हैं। इनकी जो लेंथ होती है वो वन, वन बाई फोर इंच से थ्री इंचेस तक होती है और सेंटीमीटर में देखा जाएगा तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स से सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर तक होता है।
फिर इसकी बॉडी एक हार्ड एक्सोस्केलेटन से कवर्ड होती है जिसको बोलते हैं स्क्लेराइटिस। और हर एक्सोस्केलेटन के भी एक हार्डेस्ट प्लेट से कवर्ड होता है, उसके नीचे एक हार्डेस्ट प्लेट पाया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं, जिस सॉरी वो हार्डेस्ट प्लेट होता है उसको हम लोग बोलते हैं स्क्लेराइटिस। और हर हार्डेस्ट प्लेट जो होता है, हर एक्सोस्केलेटन का प्लेट होता है एक मेम्ब्रेन से अटैच होता है जिसको बोलते हैं arthrodial membrane. Body part three part में डिवाइडेड होती है, head, thorax and abdomen. Head जो होता है वो ट्रायंगुलर शेप होता है और बॉडी से 90 डिग्री के एक्सिस पर प्रेजेंट होता है। That's why it is called the hypognathous. उसके बाद इसमें एंटीना होता है, वन पेयर ऑफ एंटीना होता है जिसका काम होता है सेंसरी रिसेप्टर की तरह वर्क करता है। इसमें दो तरह के आइज़ पाए जाते हैं, simple eyes and compound eyes, और कंपाउंड आइज़ है जो विजन में हेल्प करता है, ठीक है। इसका माउथ फाइव पार्ट्स में बटे होते हैं जिसमें है लैब्रम जिसको बोलते हैं upper lip, labium, lower lip, hypopharynx, tongue, maxilla जिसमें एंजाइम होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम, सलाइव, जैसे हमारे में जो सलाइवा होता है that's type of, it is a maxillary palp present. और मैंडिबल जो लोअर जॉ है, और जो उसकी काइटिनस टीथ होती हैं वो कहाँ प्रेजेंट होती हैं, वो मैंडिबल में, लोअर जॉ में, जो उसके बाइटिंग एंड च्यूइंग में हेल्प करते हैं। फिर आते हैं थोरेक्स रीजन में। थोरेक्स जो है हेड और थोरेक्स आपस में एक नेक से अटैच्ड होता है। थोरेक्स के थ्री पार्ट्स होते हैं, प्रोथोरेक्स जिसमें विंग एब्सेंट होता है, मीजोथोरेक्स जिसमें फोर विंग्स प्रेजेंट हो, होता है और वो फोर विंग्स जो है वो जिसको हम लोग टेगमिना कहते हैं। फिर मेटाथोरेक्स, मेटाथोरेक्स में हाइंड विंग प्रेजेंट होता है जो उसको उड़ने में हेल्प करता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है कि मीजोथोरेक्स में जो विंग प्रेजेंट होता है that's called the fore wings, और जो मेटाथोरेक्स में जो प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं हाइंड विंग्स, और ये उड़ने में हेल्प करता है। उसके बाद थोरेक्स के में और हर थोरेक्स के पार्ट से मतलब प्रो प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स सभी में से वन पेयर ऑफ लेग निकलता है। जिसको जिस थोरेक्स से निकल रहा है उसके लेग का नाम भी वही है, prothorax prothoracic leg, mesothorax mesothoracic leg, metathorax metathoracic leg. Clear. फिर आते हैं abdomen part. Male and female both cockroach में एब्डोमेन टेन सेगमेंट्स के होते हैं, दस भाग होते सेगमेंट्स, टेन सेगमेंट्स में उसका एब्डोमेन पार्ट होता है। और इसमें इसके जो सबसे जो टेंथ पार्ट है वहाँ पे एनल सेर्सी प्रेजेंट होते हैं जो मेल एंड फीमेल दोनों में प्रेजेंट होते हैं। और एनल स्टाइल जो होता है, one pair of anal style सिर्फ मेल में प्रेजेंट होता है, सिर्फ मेल कॉकरोच में पाया जाता है। मतलब एनल सेर्सी जो है वो दोनों मेल एंड फीमेल दोनों में वन पेयर ऑफ प्रेजेंट होते हैं, बट एनल स्टाइल जो है वो सिर्फ मेल कॉकरोच में प्रेजेंट होता है जो कॉपुलेशन में हेल्प करता है। फिर सेवन, एट और नाइन सेगमेंट जो हैं वो एक बोट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं इन फीमेल, जो उसका जेनाइटल पाउच में कन्वर्ट होता है, जो वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होता है। और मेल में वो नाइन और टेंथ सेगमेंट्स में बनते हैं जो जेनाइटल पाउच बनाते हैं, बट वो डॉर्सल साइड में प्रेजेंट होता है। ठीक है, इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना है कि फीमेल जेनाइटल पाउच कहाँ प्रेजेंट होता है, कॉकरोच के वेंट्रल साइड में, और मेल जेनाइटल पाउच प्रेजेंट होता है उसके डॉर्सल साइड में। क्लियर? तो ये था कॉकरोच का मार्फोलॉजी। अब उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कॉकरोच के एनाटॉमी को। ठीक है।